Dosto, रिलायंस Jio बहुत ही जल्द हमारे सामने cloud laptop लेकर के आने वाला है और इस cloud laptop का जो प्राइस है वो लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास होगा, यानी कि पंद्रह हज़ार में हम लैपटॉप ले सकते हैं। और क्योंकि ये cloud laptop होगा तो पंद्रह हज़ार में ही हम इस लैपटॉप के साथ बहुत सारे पावरफुल टास्क को भी आसानी से कर पाएंगे। चलिए जानते हैं कि कैसे cloud laptop काम करता है। देखिए, नॉर्मली क्या होता है कि जो लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप हमारे पास होता है उसमें जो हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन रहता है, जो हार्डवेयर होता है वो डिपेंड करता है कि ये लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप कितना पावरफुल होगा, कितना एफिशिएंट होगा, कितना फास्ट काम करेगा। लेकिन फोर जी और फाइव जी के ज़माने में अब उतना ज़रूरत नहीं है कि हार्डवेयर हमारे लैपटॉप में या फिर डेस्कटॉप में ही हो। अब क्या होगा, अब जो हार्डवेयर है वो किसी और जगह रखा होगा और सर्वर के थ्रू हम उस हार्डवेयर को एक्सेस कर सकेंगे। यानी कि हमारे पास जो लैपटॉप होगा उसका हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशन बहुत ज़्यादा हैवी नहीं होगा, सिंपल होगा, कॉस्ट इफेक्टिव होगा। इससे क्या होगा कि सस्ते में हमें लैपटॉप मिल पाएगा। लेकिन जब हैवी टास्क करने की बारी आएगी तो हमारा जो लैपटॉप होगा वो क्लाउड में एक ऐसे सर्वर से कनेक्टेड होगा जो सर्वर अपने आप में बहुत ज़्यादा पावरफुल है। हमारा जो ऐप्स होगा या फिर गेम्स होंगे वो उसी सर्वर में इंस्टॉल्ड रहेगा, उसी सर्वर में लोड रहेगा। हम उसको जस्ट अपने इस लैपटॉप से रिमोटली एक्सेस करेंगे, यानी कि हार्डवेयर हमारे पास नहीं रहेगा, हार्डवेयर रहेगा सर्वर में किसी और जगह, लेकिन हम उसे internet कनेक्शन के थ्रू एक्सेस कर पाएंगे और हमें लगेगा कि हमारा जो भी टास्क हो रहा है वो हमारे इसी लैपटॉप में हो रहा है और बहुत ही स्मूथ एंड फास्ट हम किसी भी काम को कर सकेंगे अपने सिंपल से बहुत ही मतलब सस्ते से लैपटॉप में। यानी कि बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है पावरफुल टास्क करने के लिए। क्लाउड गेमिंग, जिस तरह से क्लाउड गेमिंग होता है उसी तरह से cloud laptop जो रिलायंस Jio लेकर के आने वाला है उस लैपटॉप में हम हैवी टास्क भी कर सकते हैं, हैवी सॉफ्टवेयर चला सकते हैं, वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं, गेम वगैरह भी खेल सकते हैं, सब क्लाउड के ऊपर में। कोई भी हार्डवेयर हमारे पास रखने की ज़रूरत नहीं है, क्लाउड में रहेगा हार्डवेयर, जस्ट इंस्टॉल करना है और उसे रन करना है, वो ईजिली रन होगा। बस एक चीज़ बहुत अच्छा होना चाहिए इसके लिए, वो है आपका internet कनेक्शन। Internet कनेक्शन अगर स्लो है तो आप cloud laptop को एफिशिएंटली यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपका जो हार्डवेयर है, आपका जो सर्वर है वो किसी और जगह है। आपकी जो, आप जो भी टास्क परफॉर्म करेंगे उस लैपटॉप में वो सब क्लाउड बेसिस होगा, यानी कि आप यहाँ से कमांड देंगे, कमांड वहाँ पर रिसीव होगा सर्वर में, वहाँ पर प्रोसेस होगा, प्रोसेस होने के बाद रिटर्न आपके स्क्रीन में आएगा। तो ये सब करने के लिए बहुत ही फास्ट internet कनेक्शन होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए Cloud laptop हो गया या फिर क्लाउड गेमिंग हो गया, कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, लेकिन इसके लिए internet का जो कनेक्शन है वो बहुत फास्ट होना भी ज़रूरी है। अगर Jio का एयर फाइबर अच्छा काम करे, 5G का नेटवर्क अच्छा रहे, बढ़िया काम करे, तो हम इस क्लाउड गेमिंग या फिर cloud laptop वाले फीचर को, जो फंक्शन है, जो सुविधा हमें मिल रही है, इसको हम लोग यूज कर सकते हैं और हमें हार्डवेयर में बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने की अब ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम सस्ते लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप में भी हैवी टास्क, हैवी एडिटिंग या फिर बड़े-बड़े गेम को खेल सकेंगे। बस उसके लिए हमें चाहिए एक अच्छा internet कनेक्शन। Cloud laptop वाला जो सिस्टम है, जो फंक्शन है, इस सुविधा का आप इस्तेमाल कर सकेंगे, लेकिन उसके लिए आपको एक मंथली पैकेज लेना पड़ेगा और ये पैकेज लेकर के आप अपने एग्जिस्टिंग किसी भी लैपटॉप या फिर किसी भी डेस्कटॉप में भी इस, इस सुविधा को इस्तेमाल कर सकते हैं, इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं और उसमें भी आपको cloud laptop वाला ऑप्शन मिल जाएगा। आपका एग्जिस्टिंग अगर कोई पुराना सिस्टम है तो उसको फेंकिए मत, अभी रखिए, अभी फेंकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके पास cloud laptop, क्लाउड सिस्टम का ऑप्शन आने वाला है। बिल्कुल उसी तरह जैसे आप हॉटस्टार, नेटफ्लिक्स वगैरह का सब्सक्रिप्शन लेते हैं और जो भी कंटेंट वगैरह है उसको आप कंज्यूम करते हैं, उसी तरह आपको cloud laptop का सब्सक्रिप्शन लेना होगा और अपने किसी भी लैपटॉप में, किसी भी सिस्टम में, डेस्कटॉप में आप एक बढ़िया पावरफुल सिस्टम को, सर्वर को इस्तेमाल कर पाएंगे क्लाउड के थ्रू। तो ये था दोस्तों आज के video में। आपको क्या लगता है ये cloud laptop का जो कॉन्सेप्ट है, क्या ये सक्सेस हो पाएगा, बढ़िया से चल पाएगा, और क्या हमारे पास internet कनेक्टिविटी उतना फास्ट है कि हम लोग इसको बढ़िया से यूज़ कर पाएंगे? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और video अगर अच्छा लगा तो Like करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हम इस तरह का और भी video आपके लिए लेकर के आ सकें। मिलते हैं फिर अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार।